कि अज़िए कि अज़िए राजिस्थान विदान्षभा में सतिपक्ष के नेता के गारांदूली जी हमारे नेशुगाई के राश्चर अज़िए वरुल जोदी जी और आज जिसके लिए हम सब यहां कत्रित होए है राजिस्तान प्रदेश के नेश्वाई के अज़िए विनों जाकर जी दीरज गुजर साथ तीर नर्वाज जी अध्लेश अध्यादव जी जिवापॉंगेस के अध्यक्ष अध्यूनिया जी मंच पर अपस्तित विदायकन मुकेश भाकर जी राम देवाज जी अमीन काकी सहा मनीश आदव जी रतन देवासी साथ परशान शर्मा जी सुवेश मूर्जर जी पूर्ग दायक इंद्राज जी जी अखड़ाना साथ तुरुपराम वेकवाल जी मावीर जी राकेश मीना साथ समित भागासरा जी पूर्वद्द्ध अभीशेक चौदरी जी मंच पर बहुत सारे निदागन बैठे हैं उन सबका और आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं सादवाद देता हूं कि आज विनोद जाकरदी के कारेकरम में हम सब यहां पर उपस्चित हो सके और मैं सबसे पहले बढ़ाई देना चाहता हूं विनोद्ध जी को कि इनों ने आज और चारिक शुर्वात अपने कारेकर की करिये हैं साथियों ये ये एक आज का तो कारेकरम हुआ जैसा गुटासरा जी ने कहा जूदी जी ने कहा विनोद जी ने कहा आज जिस माहोल में जिस भावना से जिस बागदारी से जिस संख्यापल से समूचे कांग्रिस की सोच करता आप सब पूरे परदेश के लोग यहां पर आये हो मैं समझता हूं इससे बेहतर शुरुबात बिनोद जाकर जी की नहीं हो सकती थी वोजे पूरा विश्वास है अपने कारेकाल में यह बहुत कुछ जैसे काम करेंगे इसको लंबे समय तक लोग याद करेंगे दोस्तों आज के इस मौके पर सभी साथ उन्हें बात रखी और सभी ने नौजवानों की भागेदारी नौजवानों की राजनी ती छात राजनी ती विश्व ज्याले की राजनी और कैसे विश्वे कुछ समय में हम सब लोग आगे बढ़ें आज देश में हालात बदलें आज दिल्ली में जरूर एक सरकार बनी है जो एक खंडित जनादेश आया था उस खंडित जनादेश के बाद एक मिली जुली सरकार देश में बनी है यह बात सच है कि भाजपा के निव्चित में सरकार बनी है लेकिन यह बात भी सच है कि बीजेपी चुनाव से पहले 303 सांचत लेके मैदान में उत्री थी और आज भाजपा के सत्तर पिच्चत्र सांचत कम हुए हैं और पूरे देश में कॉंग्रेश का जो संख्याबल था आज दुगना हुआ है और मैं बात आपको इसलिए बता रहा हूं कि देश का जो माहौल है उसमें बदलाब क्यों आया वो ही नेता वो ही भाशन आप देखते हैं भाशपा के साथियों को दिल्ली वल नेताओं को ऐसे मूड़ा लटका हुआ है चेहरा उत्रा हुआ है और चमक नहीं है सत्ता में बैठे हैं लेकिन सत्ता परिवर्तन में सबसे बड़ा योगदान अगर किसी का रहा तो मैं मानता कि किसान और नौजवान का रहा पूरे देश में साल की सरकार का कारेका रहा उसको दोगों ने देखा समझा आखलन किया और अंत में लोगों को लगा कि ये लोग बार बार वोई भाशन देते हैं वोई जुमले देते हैं आप समय बदलाव का है इसलिए आज देश की हैं और जब लोगसवा की पहले दिन की कारवाई चाले हुई तभी से केंद की सरकार को पटकने का उनसे सवाल पूछने का और मुझे खुशी इस बात की है कि अब जब देश में ये नीट का मुद्दा जोलंद मुद्दा बन चुका नौजवानों के भविष से जान बूच के खिलवार कर रहे हैं उसका बीड़ा राहुल गाजीजी ने लोगसवा में उठाया है आप सब यहां नौजवान साथ के लठे हैं और हम सब जानते हैं इस देश में परिक्षा पास करकर नौकरी पाना बड़ा कठिन जटिल मेहनत कश तपस्या त्या करने के बाद एक बच्चा बच्ची नहीं करते हैं पूरा परिवार करता है उन परिक्षा की तैयारी करना लाखों लाख बच्चे बैठते हैं चंद नौकरियों के लिए कितनी परिसपरदा होती है और लोग क्या-क्या यात अपना जेल कर अपने बच्चे बच्चियों को पढ़ाने के लिए बेचते हैं और उसके बाद जो पूरे देश में आज इतना बहुत बड़ा कांड बन चुड़ा है उस नीट की परिक्षा का सरकार के पास कोई जवाब नहीं है अंदी बहरी होके सरकार बोल रहें नहीं क कुछ जबे गड़बड़ी हुई है हम सब आज एनिश्वाई के कारक्रम में आए हैं हमको यह जवाब लेने होंगे यह पेपर लीक होते कैसे हैं करवाने वाले कौन हैं और कागजी कारवाई से भाशन देने से गड़ियाले आसू बहाने से नहीं होगा आप उन लोगों को पकड़ों को इसकी पीछे बैठे हुए हैं हमें मजबूर करना पड़ेगा साथी हमें मजबूर करना पड़ेगा देश की लोगों को जो सत्ता में रहते हुए इस गिनोने अपरात को बरदास्त करते हैं मैं आरोपी नहीं लगा रहा हूं लिकिन जो लोग ऐसे अपरात को परदास भी कर रहे हैं वो उतने ही प्रएगार है और चात्संकियां बात करते हैं धीरत जी बोल रहे थे परकीप जी बोल रहे थे हम लोगों को संकल्ब लेना चाहिए सद्धान तेक संकल्ब लेना चाहिए इस प्रकार की कारवाई के लिए हम हर सीमा पार करने को तयार है और विनोची आप बरुन जी ने पूरे देश में आज मुहिंट वालाखी है यूवक कॉंग्रेस ने ने कि केंद की सरकार जो जान पड़ेगा को टासरी बता रहे थे कैसे सब को साथ लेके हम लुक चल रहे हैं और यह कॉंग्रेस की किसी एक नेता की बात नहीं है यह 135 साल से इस पार्टी ने बहुत लोगों के लिए बहुत लोगों के दिये हैं और एक ऐसी सोच बैदा करी है जो त्मी व्यापक है उसमे हर उम्र का हर धर्म का हर पिष्ट भूने का हर जादी का व्यक्ति समा सकता है जरुवत बात की कुछ भावना को हम पैदा रखें आज युवाओं के लिए हम से बाते करते हैं नौजवान देश का भविश्य है नौजवान देश का भविश्य है मुझे भी 25 सालों के सुद्य सुनते हैं हकीकती है साथियों कि नौजवान देश का वर्तमान है भविश्य तो बहुत लंबी बात है वर्तमान है इस बात तो हमें समझना पड़ेगा इस बात को एकसेप्ट करना पड़ेगा और राजिस्थान के बारे में बरुज बता रहे थे राजिस्थान वो राज्य है जहां बहुत सारे नौजवानों को मौका मिला मौका सिर्फ प्लैटफर्म मिलता है आज यह अद्रक्ष नहीं है पहले विशेक सकते हो पढ़ बात नहीं है उस पत पर रहते हुए हम के आपनी चाप छूर सकते हैं हम लोगों के दिलों में जगेंपेदा कर सकते हैं मैं 2016 2013 कि राथ बताता हूं आप लोगों के मैं संसट में नहीं था उस समय कॉंग्रेस पार्टी के सोनिया गांदी जी थी और अखी ब्यारी बाचपेशी प्रधान मंत्री थे 2004 के लोगस्वा चनाव आने वाले थे 2003 में मुझे महिना याद नहीं है लेकिन सोनिया गांदी जी ने देश भरके 15-30 नौजवान लोगों को AACC में बुलाया मुझे भिया मंतन दिया मिमा गया और उडिसा बंगाल कलकता हर जगे से पंजाब राइसान के लोग आये थे और सोनिया जीने अकेले महा मुलाकात करी एस कॉंग्रेस प्रेज़ेंट और उन्होंने कहा कि अगले साल लोगस्वा का चुनाव है हमारी पार्टी में कारेसमिती भी है प्रभारी भी है बड़े बड़े बदों के लोग हैं लेकिन 2004 में जब कॉंग्रेस पार्टी चुनाव लड़ने जाएगी तो मैं चाहती हूँ कि आप सब मिलकर अपने अपने राज्यों में जाओ और सुनो और समझो कि इस देश का कॉंगिस की अध्यक्ष उस ताइम मैं 23-24 साल का होंगा मैं रख्याल ऐसे हम लोगों को बुलाया और बड़ा अनौप्चारिक बात करकर कहा कि आप जो कैंपसेस में कॉलेजिस में उनिवर्स्टी में जो यंग प्रफेशनल्स हैं उनकी बात को सुनो गाहों में धानी में जाकर और उनकी बातों को सुनकर हमको बताओ ताकि हम उसको अपने मैनिफिस्टों में डाल सकें नौजवान लोगों को राजनीती के अग्रिम पंक्ती में हमेशा कॉंगेस पाड़ी ने जगे दी है और पिसली आट-दस सालों में जितने हमारे साथियां बैठे हैं जिरको सबको जब नौजवान में सांसफ़ मन्त दक्ट बनने का मौका मिला और अपने कारकाल कियां में और नौजवानों को नहीं दे तो वह गलत बात है हम लोग जो पहुंच चुके हैं, आज हमारी जिम्मेंदारी बनती है, कि हमसे जो उमर में कम हैं, उनका साथ हम दें, उनको रास्ता हम दिखाएं, उनकी गलतियों को सुधारें, अपने अनुभव कराव उन लोगों को दें, ये जिम्मेंदारी हम सब मंच पर बैठें, और य आता हूं, नेता पतिविष बनने के बाद, आपने जो करारा भाशन दिया, जो आपने जो महां भाशन दिया था, जितने बाश्पके साथी बैठेते, वो अपना सर है, कि अब पांच सर के लिए मारे गए, और अभी भी, आप हर बात पर उठकर अपनी बात को रखते हो, मेरे उमर के हैं, लेकिन हम डोटा अश्रा जी, टिकाराम जी और हम, हमने ख़ता काम किया, जिले के अद्रक्ष थे, मैं परदेश में अद्रक्ष काम कर रहा था, आज मैं दिली का महासा चिव हूँ, ये परदेश अद्रक्ष और नेता पतिपक्ष है, समय का अच्छा को र और कोई कितना भी चाहे, कोई कितना भी चाहे, मेरा अनुबवे कहता है, हवा, पानी और नौजवान अपना रास्ता ढूंड लेते हैं, अब आपको सिर्फ, लेकिन हाँ, आपकी नियत में, आपकी काबलियत में, आपकी मेहनत में, अगर कहीं खोट आएगी, तो वो छिप कितनी भी नहीं है, तो क्रिप्या करके संकर्प लो, मेहनत करो, समय लग सकता है, लेकिन मैं बता रहूं आप लोगों को, अगर आप मेहनत करते रहोगे, आपका समय जरूर आएगा, पदोस्त मिलते रहेंगे, लेकिन पद जब मिल जाएं, तो क्रिप्या करके, उन लोगों जाते हैं उनकी फिर बद्दुवा लगती है इसलिए उन सब लोगों को साथ देकर चलना चाहिए दोस्तों मैंने शुरू में जब कहा कि ये नीट का प्रकरण इसने देश को हिला दिया है और अब मैं देखता हूं कहीं कहीं ना कहीं जब सरकार तो बन गए बीजेपी की लेकिन थोड़ा थोड़ा परिवतन मीडिया में भी आया है अब वो भी जो है मुद्दों को दिखा रहे हैं कम्यों को बता रहे हैं और विपक्ष की अवाज को वो थोड़ा बद दिखानोंने शुरू किया है पेपर जब लीख होता है मैं तो ऐसा मानता हूं कि इससे गिनोना पराद नहीं है और जो अफसर अधिकारी निता जो भी है उनको अगर काली कमाई करनी भी है तो मैं तो किसी और डिपार्टमेंट को पकड़ लो लेकिन इसको जो पेपर लीग इस देश पर देश में होता है तो और आप सब जानते ह पेपर लीग पे मैं जो स्टैंड रहा मैं कल भी उस पर कायम था आज भी कायम हो और हमेसे कायम रहूंगा कोई कित्ता बड़ा वेक्ति हो अगर उसने जाने जाने में हजारों लाखों बच्चों के भविश्य खिलवार किया है तो किसी ने सही कहा कि हर गल्ती सदा मांगती है अगर आप गल्ती करोगे आपको सदा मिलनी चाहिए और नौजवान के भविश्य खिलवार करने का दिकार किसी को नहीं है आप कितने बड़े नेता हो कितने बड़े दिकारी हो कितने पूजी पती हो आप नौजवान के भविश्य खिलवार नहीं कर सकते क्योंकि हमारा पिछले पांट साथ आठ जो अध्यक्स थे वो सब यहां पर आए हैं हमारे नेता पतिफक्ष हैं अध्यक्षी हैं दिली से अखिल बारती काओंगे सिर्फ से मैं आया हूं वरुन चौदीजी आए हैं आज हम सब जो आप बीच बैठे हैं और जो गोवर्ण डोटाशाजी ने है कि कौन काम कर रहा है क्या हो रहा है क्या नियम कानून बन रहे हैं और सदन के अंदर सदन के बाहर हमारी सोच को हमारी विचारदार को बढ़ाने का काम आप लोगों को करना है विनोजाकर जी आप और आपकी टीम पूरी पाकट से काम करें जिनमुद्दों को आपने बता जब लोग च्छाचन के चुनाव लगते हैं उनको पाइदान मिलता है आगे बढ़ने का अपनी जैसा डोटा सेची ने कहा विपक्ष में रहकर आप अपनी काबले साबित कर सकते हो सत्ता में रहके इंसान बन जाता है अभी मारे अब पता नहीं मंत्री तो है कृषी मंत्री पता नहीं हो सत्ता में है की नहीं है मामला लटका हुआ है और तो कहता हूँ अगर सरकार थोड़ा जो लगा के मनाएगी तो मान जाएंगे वो उस काखारे पहुंच गए हैं लेकिन सरकार का जो काम है पिछले आट-टनो महिने का लोग उससे खुश नहीं है मैं आप सब न मैं एक स्थापना करी है और जैसा जूली जी बोल रहे थे मैंने भी यहां बहुत का रिकम करें हैं मैंने भी होल को कई बार बढ़ा है लेकिन आज जिस जोश से बढ़ा है जिस भावना से बढ़ा है उससे देखकर मुझे लगता है क्याने मारा बना है नौजवाना का हूं सादवाद देता हूं और आपके काम्याब कारेकाल के आपको बगरें बदाई देता हूं और आप सब लोगों को विश्वर खुश रखे मुस्कुराते रहों